हेलो दोस्तों वेल्कम प्यों चनल सो दोस्तों कॉमिनेशन की हमने क्लास इस्टार्ट कर दी थी हम थार्ड नंबर तक पहुंच गया थे रिजल्ट में जहां पे एंसी आ बराबर एंसी एन माइनस आर यह वाला हमने पड़ लिया था ठीक है तो आज हम इसी के आगे करने के बार विडियो को चलिए बने टैम बेस्ट करते है तो आते हैं अपने चौतह रिजल्ट पर चौतह रिजल्ट क्या बोलता कॉमिनेशन गा ओर फॉर्थ रिजल्ट हमारा बोलता है एंसी आर प्लस और माइनस एक्वाल टू एन प्लस वन सी आर यह बहुता है अब दे यहां पर आपर क्या लिखा हुआ है न स्टेज़ियाद आउपर हमारा N प्लस होना जाएगा नीचे हमारा क्या रहा है R और R माइनस वन इसमें इन दोने बड़ा कॉन सा है हमारा R बड़ा है ना क्योंकि देखिए R और R-1 से ग्रेटर है ना यह क्योंकि देखिए पॉइंट हमारा क्या बलाता है ncr plus ncr plus 1 equal to n plus 1cr plus 1 अब देखिए यह आप कैसे याद करेंगे देखिए उपर हमारा क्या है nn है तो उपर n plus 1 रही रहेगा ठीक है नीचे क्या है r o r plus 1 तो इन में से जो बड़ा है r plus 1 बड़ा है न यह अला तो हमारा r plus 1 आ जाएगा जैसे बिलकुल ऊपर वल्म क्या था r o r minus 1 में कौन सा बड़ा है r बड़ा था तो हमने यहाँ पर आठ ले लिया नीचे वल्म कौन सा बड़ा है r o r plus 1 में कौन सा बड़ा है मारा r plus 1 बड़ा है इसलिए हमारा यह आ जाएगा ठीक है तो आपको इस तरीके साथ करने आप चाहो तो इसके एक्जामपल लिए आप इसको एक्जामपल के तौर पर आप इसको घर में ट्राइगा इन की जगा यहाँ पर रखतीजेगा 6 r की जगा 4 और यहाँ पर n तीजे अगले रिजल्ट हमारा बोलता है ncr upon ncr-1 equal to n-r plus 1 upon r ठीक अब देखिए इसको कैसे याद करना है आपको इसको याद करने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है देखिए उपर हमारा क्या लिखा है n और नीचे भी n लिखा हुआ हमारा ठीक है तो क्या करेंगे n में से r हम जोड़ देंगे ठीक है एक तरीका तो ही हो गया और upon r लिख देंगे एक तरीका तुह दूसरा तरीका क्या नीचे क्या लिखा है n और r-1 लिखा है तो यहाँ पर n-r plus 1 लिख देंगे upon r इस तरीके से तो आप यह याद करने के trick होती है आप चाहो तो इसको किसी भी तरीके आपके यहां पर यहां पर दिक्लुद आप अपर Ohhh यहां पर लिए हैं an तो सम्मक्राइख सब्तुरृ अ पर यॉप कर डिक्लू जल सकते हैं आ हमने स्पूर की हैं पर कि यहां पर सिक्ष फर्दाइख गोगे R-1 तो यह क्या हो जाएगा N-R-1 upon R हो जाएगा ना R लिखा था ना R नीचे लिखा ना ठीक है यह वाला तो इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं ठीक ना तो आप इसको याद जुरू करिएगा इसमें आप घर पर रखे घर पर इस पर ट्राइ करिएगा कि दोनो केसे हैं अब आते हैं 7th नंबर पर 7th नंबर हमारा क्या बोलता है result N-C-R equal to N upon R N-1 C-R-1 देखिए result को हम चाहे तो प्रूफ करा सकते हैं उसके example भी कर सकते हैं लिके उससे क्या होगा उससे काफी ज़्यादा time consume हो जाएगा ठीक है ना तो इसलिए मैं आपको यह इसलिए बता रहा हूं कि आप इसको घर में खुद कर सकते हैं मैं आपको result बता दू किस तरीके से आप उसको प्रूफ कर सकते हैं अब देखिए यह हमारा जो सात्वा नमबर था है ना यह हमारा जो सात्वा नमबर था यह इस तरीके से होगा Petr going beyond Elon kiss and car-1 अब इसको कैसे आद करें देखिए अनम दूसरा roll लेन इसमें प्रहाए लिखे अब देखिए यह जापिर यह अपर नसरा न लिखा निचे और लिखा तो आप लिखी लें इसमें अब देखिए उपर रहने तो ऊपर Şिंद यह जिलिए आ ऑब नहीं डिख दिक कタ्राम कंतरी के तैंट जो है इसको तरीके से दी सकते हैं sitten तो कुल मेरा मतलब इसको याद करना है क्यों कैसे याद करना है मतलब नहीं केवल याद होना चाएफ क्योंकि कभी-कभी यह पिजल आफ विसयुने इसको याद रखेगा अदकी यह आफ्ट number पाल्ट के पालेता अब यह पूछ लेगा, कि हमारा n odd है, तो ncr maximum किस पर होगा, तो ncr किस पर maximum होगा, जब r हमारा होगा, n-1 by 2, और या फिर n प्लस 1 by 2, इस पर हमारा maximum होगा, ठीक, और यदि even है, तो उसका क्या case आएगा, यह भी डाल लीजिए, ना यह तरंबर पर डाल लेते है, 9th नंबर हमार क्या बोलता है, when, n is even, ncr is maximum at r बड़ाबर n by 2, ठीक है, यह देखिए, यहां पर क्या बोलना है, n is odd, n हमारा कैसा odd है, तो ncr maximum कब होगा, ncr maximum तब होगा, जब हमारी r के value, n minus 1 by 2, या फिर n plus 1 by 2 होगी, यह होनी चाहिए, तो यह वाला, आप इसको इस तरीके से याद रखेंगे, कि r बड़ाबर n minus 1 upon 2, और n plus 1 by 2, कि देखिए, vision में क्या होता है, दो आते ही आते हैं, और sum में क्या होता है, n by 2, आप करना सिधे सिधे, सपोस्ट करिए, यहाँ पर, यहाँ पर 20 दिये था, तो 20 बटे 2, तो r अमारा कितना आजाएगा, r अमारा आजाएगा 10, हाना, max, इसमें वाले में, even वाले में, और यहाँ पर 11 दिया हुआ था, हमारा vision पर 11 minus 1 upon 2, और 11 plus 1 upon 2, तो यहाँ पर 5 आजाएगा, यहाँ पर 6 आजाएगा, तो यह हम कौन से एक, उसमें कुछ थोड़े से rule है, फिर इसके बाद से कुछ problem है, उसको देखते हैं, पहले यहाँ पर rules के बारे में discussion कर लेते हैं, तो आज आज अच्छी बात नहीं है, तो rule क्या है हमारा, देखिए, rule हमारा क्या बोलता है, rule हमारा बोलता है, यह combination की सब बात हो रह ठीक है, एन में से आर अगर हम लेंगे, और एक्स क्या होगा, always occur, है ना, कहने मतलब है, एन में से आर हम ले रहे हैं, और एक्स आलवेज़ अकर हो रहा है, तब इसमें कौन सा formula लगेगा, तब इसमें लगेगा, एन माइनस एक्स, सी, आर माइनस एक्स, यह इस तरीके से है हुआ है, तो कहने मतलब यह हैना, तो कहने मतलब यह है कि, एन में से r और x हमेसा y अकर का मतलब होने का मतलब क्या होता है, always occur हो रहे है, हमेसा argue, एन में से x घटा देंगे, c, r में से x घटा देंगे, इस तरीके से हो जाए गई, ठीक हैना, रूल नंबर डाल दीजिए कुछ भी डाल दीजिए कुछ भी डाल दीजिए और देखिए अब इसमें क्या है एन में से आर और एक्स कभी नहीं आ रहा है ना करने की यह दो एक्सात नहीं होते हैं एक को एकक देना होता है ना दो नौट कमबाइन एक साथ नहीं लेना होता है ठीक है अब देखिए रूल नंबर यहां पर देख लेते हैं रूल नंबर तीसरा तो नंबर तीसरा क्या है एन अबजेक्ट को और परसन में अगर डिस्ट्टिउट करेंगे और कितने भी अबजेक्ट हो कितने भी अबजेक्ट हो उनको ले सकते हैं तब क्या होगा तब combination कैसे लगेगा तब हमारा combination हो जाएगा n प्लस r-1, c r-1 ठीक है तब क्या होगा n में एसे r को जोड़ेंगे और एक minus कर देंगे और r में एक माइनस कर देगे ठीक है तो यहां से अपर जितने रिजर्ट थे और रूल थे वह यहां पर लगबग लगबग कंप्लीट कर ली है इसके बाद अजले क्लास में हम जो प्रॉब्लम्स होंगे नंबर सिस्टम पर उसको डिसकर करेंगे ठीक है तो आशा करता हुआ आपका व